नमश्कार मैं हूँ आपके साथ हनुश्का और स्वागते आप सभी का आर्नाइन भारत में आप हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें साथ ही आप आर्नाइन भारत को फेस्बुक, यूट्यूब और ट्विटर पर फॉलो भी कर सकते हैं मासुम बेटी को गोत में लेका इंसाफ के लिए दरदर भटक रही मा कभी कोत वाली तो कभी कप्तान के दफतर, मगर उसे न्याई की जगे हर जगे से तरकाया जा रहा है अब इस महें बेम के दफतर में दस तक दी है आपको पता चले इस शहर के महला धरबर जंग में रहने वाली इरम ने बताया कि वे अपने बाबाब की इकलोती थी और उसकी शादी कुछ साल पहले अलीगड में हो गई थी यहां जमीन जैजात को उसके चचेरे भाई समालते थे उसके पता का इंतकाल तो पहले ही हो गया था और इसी अप्रेल में कोरोणा महामारी ने उसकी मा को भी निकल दिया एक सब्ता पहले जब वे अपनी जमीन जैजात देखने आई तो उसके पाउँ तले जमीन खिसक गई उसके अपने घर पर ताला किसी ओर ने लगा रखा था और उसे उसके इससे की दुकान का किराया न देने की भी चेतावनी उसके अपनों नहीं उसे देदी तीन दिन पहले रिष्टेदारी में इसी को लेकर पंचायत हुई थी लेकिन कोई हल नहीं निकला जिसके बाद इरम दर्दय न्याय के लिए भेटक रही है जिसके बाद की तो वो हमारे साथ मारपीट करने लगे हम कोतवाली में गए रिपोर्ट के लिए तो हमारी आइफायार कहीं भी ने लिखी जा रही है क्योंकि वो फिरोज कमाल के विधायक सर जो काफी अच्छे मित्र है अभी उन्होंने कल कोतवाल सर ने का कि ठीक है आप कल और मैं आपको जो है सॉट आउट करूँगा आप जब हम गए तो विधायक सर कह रहे हैं कि वो खीक है आपको उन्होंने बुलाया है कोतवाल सर ने का कि आपको विधायक सर ने अपने आवास पर बुलाया है सर आवास पर हम जाके क्या करेंगे हमें नियाए पोलिस नहीं लखीमपुर खीरी से प्रात्मिक विध्याले बंधूइन भाग एक वभाग दो का और चक निरिक्षर कर पठन पाठन का जाय जा लिया उन्होंने प्रात्मिक विध्याले भाग दो के निरिक्षर में विध्याले की साफ सपाई की विवस्ता सही नहीं पाए जाने पर कुछ बच्चों के पास ड पठन पाठन की जानकारी की जिसमें बच्चों दारा सही उत्तर ना देने पर सिक्षकों को निर्देश दियेगे कि सेक्षडी गुर्वत्ता में सुधार करें तता विध्याले की अच्छी तरह से साफ सफाई विवस्था कराई जाए नहीं तो मैं आप लोगों के खिलाफ सक्त कारवा ही करूँगा ततपश्चा जिलादिकारी ने प्रात्मे के विध्याले भाग एका निरिक्षड किया जहां पर साफ सफाई विवस्था तता सिक्षा का इस्तर भी सही पाया गया सभी सिक्षा को पस्तित पाए गए 105 पंजीकरत बच्चों में से 64 बच्चों पस्तित पाए गए विध्याले की एक दिवार पर सीलन पाए जाने पर जिलादिकारी ने ग्राम प्रधान श्री स्यांचिंग को निर्देश तिये कि ततकाल इसको ठीक कराया जाए उन्होंने विध्याले के स्मार्ट क्लास में पहुँच कर बच्चों से प्रोजेक्टे के माध्यम सो हो रही पढ़ाई की जानकारी की जिसमें बच्चों ने सवाल का सही जवाब दिया उन्होंने सिक्षणों से कहा कि सिक्षा के इस्तर को और बढ़ाया जाए R9 भारत के लिए क्रिश्न कुमार मिश्रा की रुपोर्ट चित्रपूर्ट से